हेलो फ्रेंड्स, आपका हमारे यूट्यूब चैनल apaka health guru में स्वागत है। इस वीडियो में हम occipital headache या तो फिर occipital neuralgia भी जिनको बोला जाता है, इनकी Treatment आपको सिखाने वाले। ऐसा एक सिंगल acupressure point आपको जानना है, उनको Treatment देनी है और आप ये occipital headache या तो Neuralgia की बहुत ही आसानी से घर पर ही बिना किसी दवाई के इलाज कर सकते हो, उनकी सारवार कर सकते हो। तो पहले जान लेते कि occipital headache या तो Neuralgia होता क्या है। जो इस टाइप का हेडेक होता है या तो फिर Neuralgia होता है, इसमें हमारे सिर के पीछे की साइड और हमारे गर्दन पर बहुत ही ज़्यादा सीवियर पेन होता है, जैसे कि कोई electrical current पास होता है उस तरीके का दर्द होता है। और यह दर्द धीरे धीरे हमारे सिर के आगे की साइड भी चला जाता है। हमारी आंखें होती है, इनके पीछे की साइड भी हमें दर्द होना शुरू हो जाता है। हमारा पूरा सिर धीरे धीरे पकड़ने लगता है, इस तरीके का यह दर्द होता है। यह दर्द कई बार इतना सीवियर होता है कि हमें vomiting जैसी फीलिंग भी आने लगती है और कई बार vomiting भी हो सकती है। इसमें आंखों का भी इन्वॉल्वमेंट होता है, इनकी वजह से हमारा जो Vision होता है वह भी कई बार blurred होने लगता है, यानी कि हमें आंखों की रोशनी में झांखफ आने लगती है और हमारे लाइट के प्रति सेंसिटिविटी भी बढ़ जाती है और कई बार हमें Balance और coordination करने में भी डिफिकल्टी होने लगती है, क्योंकि दर्द ही इतना सीवियर होता है। और यह दर्द कई बार एक साइड पे होता है या तो फिर सिर के दोनों साइड पर भी हो सकता है और यह दर्द हमारे सिर की मूवमेंट के साथ बढ़ता रहता है। जैसे हम सिर को हिलाते हैं या तो उनको मूवमेंट देते हैं तो यह दर्द हमारा बढ़ जाता है। तो फिर जान लेते हैं कि इस तरीके का occipital headache या तो Neuralgia होता कैसे। इसमें हमारे सिर के पीछे की साइड जो occipital nerve होती है इनके ऊपर दबाव आता है, या तो फिर वह नर्व इरिटेट हो जाती है या तो फिर कई बार वह नर्व डैमेज भी हो सकती है। इनकी वजह से हमें इस तरीके का Neuralgia पेन होता है या तो फिर occipital headache होता है। इनके होने के अलग-अलग रीजंस होते हैं, पर जो सबसे कॉमन रीजन है वह है हमारे सिर के पीछे की साइड जो मसल्स होते हैं इसमें अगर स्पाज्म हो जाता है, कंटिन्यूअस अगर आप सिर को आगे के साइड झुका के रखते हो या तो फिर ऐसी मूवमेंट करनी पड़ती है जिसमें हमारे सिर को आगे पीछे घुमाना पड़ता है, तो इसमें हमारे सिर के पीछे के साइड मसल्स होते हैं वह टाइट हो जाते हैं, उसमें स्पाज्म आ जाता है। इनकी वजह से जो occipital nerve होती है इनके ऊपर दबाव आता है, फिर हमें यह occipital headache या तो Neuralgia हो जाता है। इनके अलावा कई बार जो हमारे सिर होता है इनके पीछे अगर Tomour हुआ है तो इनकी वजह से भी यह नर्व दब जाती है, या तो फिर Cervical spondylosis यानी कि हमारे सर्वाइकल के जो वर्टेब्रिस होती है इनके बीच में अगर आर्थराइटिक चेंजेस आए तो इनकी वजह से भी यह नर्व, नर्व को Irritation मिलता है और हमें इस तरीके का पेन हो जाता है।
इनके अलावा भी अलग अलग रीजंस हो सकते हैं, Gout हो सकता है या तो फिर Diabetes मलाइटिस हो सकती है, इसमें भी इस तरीके का दर्द हो सकता है। तो यहाँ पर हमें ये occipital headache या तो Neuralgia के लिए सिर्फ एक Acupressure Point को जानना है, उनको Treatment देनी है। यह Acupressure Point का नाम है जी वी सिक्सटीन, यानी कि गवर्निंग वेसल्स का सिक्सटीन नंबर का Acupressure Point. तो यह पॉइंट के बारे में पूरी डिटेल में जानकारी ले लेते हैं। यहाँ पर हमारा Acupressure Point हमें इस जगह पर मिलता है। जान लेते हैं किस तरीके से यह पॉइंट को लोकेट करना है। यह पॉइंट हमारा जो थंब है, यह थंब का जो यह जॉइंट है, यह जॉइंट का एग्जैक्ट मिडल पर, सेंटर पर हमें मिलता है। फिर से जान लेते हैं हमारा थंब, यह थंब का जो यह जॉइंट है, यह जॉइंट के एग्जैक्ट मिडल पर, सेंटर पर हमें यह Acupressure Point मिलता है। तो यह पॉइंट को लोकेट करने के बाद यहाँ पर हमें इस तरीके से दो मिनट के लिए एक्यूप्रेशर देना है। यह पॉइंट को अच्छी तरीके से एक्टिवेट कर लेना है। इनके बाद यहाँ पर आप मैग्नेट या तो सीड थेरापी से Treatment दीजिए तो बहुत ही जल्दी और बहुत ही अच्छा रिजल्ट आपको मिलेगा। यहाँ पर मैग्नेट थेरापी के लिए हमें इस तरीके के स्मॉल साइज के मैग्नेट का इस्तेमाल करना है। यह मैग्नेट को ब्योल मैग्नेट बोला जाता है। यह मैग्नेट की खासियत यही है कि इनकी एक सरफेस इस तरीके से वाइट होती है और एक सरफेस इस तरीके से येलो होती है। अगर येलो सरफेस हमारा जो पॉइंट है यह पॉइंट के कांटेक्ट में आती है तो यह पॉइंट के संबंधी जो ऑर्गन होता है इनकी एनर्जी बढ़ती है। और अगर वाइट सरफेस हमारा जो पॉइंट है यह पॉइंट के कांटेक्ट में आती है तो यह पॉइंट के संबंधी जो ऑर्गन होता है इनकी एनर्जी कम होती है। यहाँ पर हमारा जो पॉइंट है यह पॉइंट की एनर्जी घटानी है, कम करनी है, इसीलिए मैग्नेट की जो वाइट सरफेस है यह वाइट सरफेस को इस पॉइंट के कांटेक्ट में लगानी है। जान लेते हैं किस तरीके से मैग्नेट को लगाना है। आधी ही चौड़ी पेपर टेप लेनी है। यह टेप के ऊपर मैग्नेट को इस तरीके से लगा दीजिए ताकि ऊपर से आपको वाइट सरफेस दिखे और टेप के पीछे से आपको येलो सरफेस दिखे। फिर हमारा जो पॉइंट है वह पॉइंट पर यह मैग्नेट को इस तरीके से लगा देना है। इनके ऊपर आप दूसरी टेप भी लगा सकते हो ताकि यह मैग्नेट यहाँ पर अच्छी तरीके से चिपका हुआ रहे। यह मैग्नेट को आप पूरा दिन लगा के रख सकते हो या तो फिर रात को लगा दीजिए, सुबह इनको निकाल दीजिए या तो दिन में छः से आठ घंटे लगा के रख सकते हो। यह मैग्नेट को आप बार बार इस्तेमाल कर सकते हो, इसीलिए बहुत ही कॉस्ट इफेक्टिव हमारी Treatment हो जाती है। अगर आपके पास यह मैग्नेट अवेलेबल नहीं है तो आप सीड थेरापी से भी यह पॉइंट को Treatment देके फ़ायदा ले सकते हो। यहाँ पर सीड थेरापी पे हमें स्मॉल साइज के सीड्स का इस्तेमाल करना है क्योंकि हमारा जो पॉइंट है वह स्मॉल साइज का है, इसलिए यहाँ पर आप मूंग के दाने ले सकते हो या तो फिर मेथी दाने यानी कि फेनुग्रीक सीड्स ले सकते हो या तो फिर कोई दूसरे स्मॉल साइज के सीड्स का इस्तेमाल कर सकते हो। मैं यहाँ पर मेथी के दाने ले रहा हूँ। आधी चौड़ी पेपर टेप लेनी है, यह टेप के ऊपर सीड्स को इस तरीके से लगा दीजिए।
फिर हमारा जो पॉइंट है वह पॉइंट पर यह दानों को लगा देना है। इनके ऊपर भी आप दूसरी टेप लगा सकते हो। मैग्नेट की तरह ही यह सीड्स को भी आप पूरा दिन लगा के रख सकते हो, या तो फिर रात को लगा दीजिए, सुबह इनको निकाल दीजिए, या तो दिन में छः से आठ घंटे लगा के रख सकते हो। अगर दिन में लगा रहे हो और आपके पास टाइम है तो हर एक घंटे एक मिनट के लिए आप यह सीड्स को इस तरीके से दबा भी सकते हो, तो बहुत ही जल्दी और बहुत ही अच्छा रिजल्ट आपको मिल सकता है। पर मैग्नेट की तरह यह सीड्स को आप बार बार इस्तेमाल नहीं कर सकते हो, क्योंकि जो सीड्स होते हैं इसमें हीलिंग पावर होता है, जर्मिनेटिंग एनर्जी होती है, जो कि हमारा डिसीज है उनको हील करने में यूटिलाइज्ड हो जाती है। इसीलिए फिर यह सीड्स हमारे कोई काम के नहीं रहते। दूसरी बार ट्रीटमेंट के लिए हमें नए सीड्स लेना जरूरी हो जाता है। तो यहाँ पर हमने यह सिंगल acupressure point का लोकेशन जान लिया, किस तरीके से इनको दबाना है, कैसे मैग्नेट या तो सीड का इस्तेमाल करके यह सिंगल पॉइंट को ट्रीटमेंट देके आप यह occipital headache या तो Neuralgia की सारवार बहुत ही आसानी से घर पर ही कर सकते हो। तो आशा रखता हूँ कि आपको हमारी इंफॉर्मेशन अच्छी लगी होगी। अगर अच्छी लगी है तो यह वीडियो को लाइक जरूर करिए, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर करिए ताकि सभी को हेल्प मिल पाए। और ऐसी अच्छी इंफॉर्मेशन के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी कर सकते हो। Thank you for watching.